Assalam u alaikum everyone, welcome back to my channel all in one education. तो आज हम अपना कंटिन्यू करेंगे Financial Accounting. लास्ट वीडियो में हमने अपना Chapter 8 पूरा मुकम्मल कर लिया था। अब हम बढ़े हैं Chapter 9 की तरफ। Chapter 9 भी जो है हमारा पुराना ही सब मेथड्स हैं, इसमें ट्रेडिंग एंड लॉस अकाउंट्स हैं और आपके बैलेंस शीट्स होंगी आई गेस। मतलब इसमें कुछ नया नहीं है, बस इसमें दो तीन चीज़ें हैं जो समझने वाली नहीं आई हैं। जैसे कि एक आपका रिटर्न इनवर्ड्स और रिटर्न आउटवर्ड्स आए, जिसको हम सेल्स रिटर्न परचेज रिटर्न भी बोलते हैं, और एक आपका कैरेज इनवर्ड और कैरेज आउटवर्ड आए, तो वो हम देखेंगे क्या होते हैं। और बाकी जो है इसमें कुछ ऐसा कुछ खास नया नहीं आया है। Chapter 9 के बाद जैसे कि मैंने बोला था कि हम एडजस्टिंग एंट्रीज़ की तरफ जाएंगे, लेकिन हो सकता है उसके लिए हम बुक स्विच कर दें, वीकेंड पे चले जाएं, तो वो हम देख लेंगे जब हम Chapter 9 मुकम्मल कर लेंगे तब। तो फ़िलहाल अभी जो है 9.1 जो है सॉल्व करते हैं, देखते हैं ये सवाल किस तरह सॉल्व होगा। From the following information, draw up the trading account of J. Bell for the year ended 31st December twenty X seven, which was his first year in business. तो इनका पहला ईयर था बिजनेस का ट्वेंटी एक्स सेवन, तो 31 December को हमें इनका बनाना है ट्रेडिंग अकाउंट। तो यहाँ पर देखें ट्रेडिंग एंड लॉस अकाउंट नहीं लिखा हुआ, इनकम स्टेटमेंट नहीं लिखा हुआ, यहाँ पे सिर्फ लिखा हुआ है ट्रेडिंग अकाउंट। तो मैंने आपको जो है शायद वीडियो में नहीं बताया था, लेकिन एक भाई साहब ने कमेंट किया था तो मैंने उनके कमेंट में बताया था कि उन्होंने बोला था आपने ट्रेडिंग अकाउंट नहीं पढ़ाया, तो मैंने उनको बताया था कि जो मैंने मेथड कराया है वो ट्रेडिंग एंड लॉस अकाउंट कहलाता है, यानी उसमें दोनों चीज़ आ जाती हैं, आपका ट्रेडिंग अकाउंट भी आ जाता है और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी आ जाता है। ट्रेडिंग अकाउंट इज़ बेसिकली वो होता है जिसमें आपका ग्रॉस प्रॉफिट निकलता है, क्योंकि हम जो अपनी अकाउंट बनाते हैं, जैसे कि मैं आपको अगर नीचे इसका स्ट्रक्चर दिखाऊं तो देखें यहाँ पर हम पहले ग्रॉस प्रॉफिट निकालते थे और फिर उसको माइनस करा के एक्सपेंसेस से नेट प्रॉफिट निकालते थे। तो ग्रॉस प्रॉफिट निकालना इज़ योर ट्रेडिंग अकाउंट और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट यानी आपका नेट प्रॉफिट निकालना। तो हम मैंने आपको एक ही उसमें दोनों चीज़ें बता दी थी, तो वो आपका ट्रेडिंग एंड लॉस अकाउंट हो गया था। उसको ट्रेडिंग अकाउंट भी आप निकाल सकते हैं। अगर आप खाली, अगर आपको बोला गया है एग्जाम में ट्रेडिंग अकाउंट बनाएं तो ट्रेडिंग अकाउंट खाली ग्रॉस प्रॉफिट तक निकाल के छोड़ देते हैं, आगे आपको एक्सपेंसेस नहीं दिए हुए होते। और अगर आपको बोला है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट तो वो आपका नेट प्रॉफिट होता है। तो इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है। तो इसमें अभी आपको बोला है ट्रेडिंग अकाउंट, तो ट्रेडिंग अकाउंट के लिए हमें देखें यहाँ पे कोई एक्सपेंसेस वगैरह नहीं दिए हुए, तो हम खाली ग्रॉस प्रॉफिट निकाल के छोड़ देंगे।
तो अब नीचे चीज़ें देखते हैं, हमारे पास है carriage inwards, return outwards, return inwards, sales, purchases, stock of goods 31 December twenty X seven. तो जैसे कि हमने अभी तक जो इनकम स्टेटमेंट्स बनाई थी तो उसमें क्या था कि हमारे पास सेल्स होती थी, परचेज होती थी, क्लोजिंग इन्वेंट्री होती थी, बैलेंस ऑफ इन्वेंट्री और ग्रॉस प्रॉफिट निकल आता था। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड से माइनस करते थे, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को माइनस करते थे सेल्स में से। लेकिन अब हमारे पास यहाँ पे कुछ चीज़ें डिफरेंट हुई है। अब हमारे पास सेल्स में आ चुका है एक नई चीज़ जो कि कहलाती है रिटर्न इनवर्ड्स। रिटर्न इनवर्ड्स वो रिटर्न होता है जो चीज़ आपने चीज़ को बेची हो और वो उसको समझ नहीं आई या उसको रिटर्न करनी है तो वो हमारे पास रिटर्न आ जाता है। जैसे अगर आप कोई पार्सल्स भेजते हैं तो कुरियर से जो है कुछ पार्सल्स रिटर्न आ जाते हैं तो वो होता है आपका रिटर्न इनवर्ड्स। उसको आप दूसरी ज़बान में कह सकते हैं सेल्स रिटर्न। तो मैं आपको यहाँ पर दूसरा ही लिख दे, दोनों ही लिख देता हूँ, रिटर्न इनवर्ड्स स्लैश डाल के सेल्स रिटर्न, आप इसको दोनों बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा जो है होगा माइनस। तो अब आप माइनस के लिए या तो ये ऐसे ब्रैकेट में माइनस शो करा दीजिएगा, या फिर मैंने आपको बताया था कि आप L E double S less लिख कर कॉलन डाल के भी लिख सकते हैं, तो वो जैसा आपको ठीक लगे। लेकिन माइनस वाले शो कराना ज़रूरी होता है क्योंकि उनको पता होना चाहिए कि आप क्या चीज़ सब्ट्रैक्ट करा रहे हैं, क्या चीज़ ऐड करा रहे हैं। एडिशन के लिए कुछ नहीं लगता, एडिशन को डायरेक्ट लिख देते हैं, जैसे कि सेल्स लिखा हुआ है, परचेज लिखा हुआ है, खाली हमें माइनस को शो कराना पड़ता है कि यहाँ ये चीज़ माइनस हो रही है। उसके बाद हमको सेल्स में से cost of goods sold minus करना पड़ता है। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड मैंने आपको पहले बता चुका हूँ वीडियो में। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड यानी जो आपने आइटम जो बेचा है उसकी एक्चुअल कॉस्ट कितनी थी वो हम कैलकुलेट करते हैं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में, और उसको सेल्स में से माइनस कर देते हैं और फिर हम बोलते हैं कि ये हमारा ग्रॉस प्रॉफिट आया है। तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकालने का तरीका क्या था कि परचेज को हम माइनस करते थे क्लोजिंग इन्वेंट्री से और हमारे पास कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ जाता था। लेकिन अब हमारे पास परचेज़ के साथ यहाँ पे रिटर्न आउटवर्ड्स भी दिया हुआ है, जो कोई दूसरी ज़बान में कहते हैं परचेज रिटर्न, यानी कोई चीज़ आपने किसी से ख़रीदी हो और आपको समझ नहीं आई हो या किसी भी एक्स वाई जेड रीज़न की वजह से आपको उसको रिटर्न करना पड़ गया हो, तो वो कहलाता है परचेज रिटर्न या फिर रिटर्न आउटवर्ड्स। आप उसको इस तरीके से याद रखें, एंटर और आउट से, यानी इन और आउट। इन यानी हमारे पास पार्सल रिटर्न हुआ है तो हम, वो हमारा सेल्स रिटर्न हुआ, और आउट यानी हमने भेजा है आउट, तो आउट से यानी हमने भेजा है, हमने रिटर्न किया है तो वो परचेज रिटर्न। बस सिंपल इससे याद रखें। तो इसको अब मैं यहाँ पर लिख देता हूँ माइनस में, रिटर्न्स आउटवर्ड्स या फिर परचेज रिटर्न, ठीक है। अब चूँकि ये आपके परचेज हुए हुए माल में से वापस जाएगा तो इसलिए हम इसको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, वो हमारे फिर जो है प्रॉफिट में नहीं आना चाहिए, क्योंकि वो चीज़ जब हमारे पैसों में आई नहीं है, वो वापसी चली गई, तो हम तो उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे अपने वैल्यूज़ में से। क्लोजिंग इन्वेंट्री आपकी सब्ट्रैक्ट होती है, ये भी मैंने पहले बताया था। क्लोजिंग इन्वेंट्री आपकी सब्ट्रैक्ट इसलिए होती है क्योंकि वो उस महीने की बची हुई, यानी जिस दिन आप बैठ के ये इनकम स्टेटमेंट बना रहे हैं वो उस टाइम पे बचा हुआ स्टॉक होता है जो कि अभी अगले साल या अगले महीने यूज़ होगा, तो वो अभी हम उसकी कैलकुलेशन नहीं कर सकते, तो इसलिए हम उसको जितना स्टॉक हमारे पास पड़ा होता है हम उसको माइनस कर देते हैं अपने परचेजिंग में, ताकि प्रॉफिट उसको हटा कर आए, क्योंकि उसका प्रॉफिट अभी हमें मिलेगा ही नहीं, क्योंकि वो अभी बिका ही नहीं है सामान। उसके बाद आपके पास एक नई चीज़ आई है जो कि कहलाती है कैरेज इनवर्ड और कैरेज आउटवर्ड। फ़िलहाल इस सवाल में हमारे पास कैरेज इनवर्ड्स है, तो कैरेज इनवर्ड्स आपके आता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के अंदर और ये हमारा ऐड होता है कैरेज इनवर्ड्स, और ये हमारा ऐड होता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में, यानी परचेज के अंदर, बिकॉज कैरेज इनवर्ड आपकी होती है बिल्कुल आसान अल्फाजों में ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस, यानी अगर आपने कोई चीज़ किसी सप्लायर से बल्क में परचेज़ की है तो वो आप किसी ट्रांसपोर्टेशन के ज़रिए अपने पास मंगवाएंगे, तो वो जो ट्रांसपोर्टेशन के चार्जेस होते हैं ना, तो वो आपके बायर पे करता है। यानी कि हमने अगर अपने बिज़नेस के लिए किसी होलसेलर या सप्लायर से बहुत, बहुत लाखों की तादाद में कुछ या हज़ारों की तादाद में कोई माल मंगवा लिया है, तो वो जो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस होंगे, वो ट्रक का, ट्रक का जो भी, ट्रक का किराया वगैरह जो भी होगा वो हमारे कैरेज इनवर्ड्स में आता है और वो हमारा बायर पे करता है, वो अलग से होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैंने किसी से एक लाख रुपए का सामान माल लिया है अपने बिज़नेस के लिए, तो ऊपर से उसने मेरे को जो है पाँच हज़ार रुपये ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस लगाए, तो वो ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस भी हम देंगे, तो वो आपके ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस होते हैं कैरेज इनवर्ड, जो कि आपका बेसिकली बायर पे करता है। तो ये इसलिए हमारा ऐड होता है कि आपने जो चीज़ परचेज़ की ऊपर से आपको एक्स्ट्रा जो है कैरेज चार्जेस देने होते हैं, तो ये आपका कैरेज इनवर्ड्स आ जाता है। बाकी कैरेज आउटवर्ड्स अभी इस सवाल में नहीं है तो वो मैं आपको अभी नहीं बता रहा, वो मैं आपको अगले सवाल में, वैसे वो एक्सपेंसेस में जाता है, अगर वो एक्सपेंसेस, मगर वो एक्सपेंसेस में क्यों जाता है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, क्योंकि अब आप कैरेज इनवर्ट्स को ऐसे भी देख सकते हैं कि जब आप कोई पार्सल मंगवाते हैं तो उसका जो बायर होता है वो डिलीवरी पे करता है, आप नहीं देते, तो इसको आप इस तरह से भी ले सकते हैं। तो अब हमने सारी जो इसकी स्ट्रक्चर बना ली है, समझ ली है, तो होपफुली आपको समझ आ गई होगी। अब हम इसमें वैल्यूज़ डाल के इसका ग्रॉस प्रॉफिट निकालते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास सेल्स दिया हुआ है, तो मैं आपको अगर याद हो मैंने आपको बताया था जो भी कैलकुलेशन वाली साइट होगी वो हमारे डॉलर्स के जो दो कॉलम होते हैं, लेफ्ट वाले साइड पे हम पहले जो है इनिशियल वैल्यूज़ लिखेंगे, राइट साइड पे फाइनल कैलकुलेटेड वैल्यूज़ निकलेंगे लिखेंगे। जैसे कि सेल्स हमारे पास एक ही हुआ करती थी तो हम डायरेक्ट राइट हैंड साइड पे लिख लिया करते थे इस वाली पार्ट में, लेकिन अभी हमें सेल्स को सेल्स रिटर्न में से माइनस कराना है। तो अभी हम यहाँ पे लिखेंगे सेल्स सबसे पहले वो है one lakh sixty two thousand one hundred and nine hundred and eighteen pound, और उसमें से हमें क्या सब्ट्रैक्ट कराना है, सेल्स रिटर्न। तो सेल्स रिटर्न की वैल्यू हमारे पास क्या दी हुई है, ट्वेल्व नाइन्टी, ट्वेल्व नाइन्टी। तो ये देखें इसमें से रिटर्न इनवर्ट्स को माइनस करा के ये फाइनल वैल्यू देखें मेरी राइट हैंड साइड पे ये आ गई one lakh sixty one thousand six hundred and twenty eight pound. इसमें ऑटोमेटिक मैंने फॉर्मूला लगाया हुआ, अगर आप माइनस का तो वो इसलिए ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर दिया उसने। उसके बाद हमारे पास कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को माइनस कराने के लिए सबसे पहले परचेज चाहिए जो कि है one lakh twenty one thousand four hundred and thirty seven pound. उसके बाद उसमें से सब्ट्रैक्ट कराना है परचेज रिटर्न को जो कि है हमारे पास एट हंड्रेड एंड फोर्टी पाउंड। उसमें हमारे पास closing inventory eleven three twenty pound. In the end आपको ऐड कराना है कैरेज इनवर्ट्स को, तो कैरेज इनवर्ट्स की वैल्यू हमारे पास है नाइन एटी। तो ये आप देख सकते हैं हमारे पास जो फाइनल वैल्यू आई है परचेज में से रिटर्न आउटवर्ड्स को माइनस करा के, क्लोजिंग इन्वेंट्री को माइनस करा के और कैरेज इनवर्ट को ऐड करा के वो फाइनल वैल्यू आई है one lakh ten thousand two hundred and fifty seven pound. इसी के साथ आपका जो ग्रॉस प्रॉफिट निकला है, ये आपका ग्रॉस प्रॉफिट जिसको मैंने हाईलाइट किया है fifty one thousand three hundred and seventy one pound, ये आपका ग्रॉस प्रॉफिट आ चुका है। ये आपका यानी ट्रेडिंग अकाउंट पूरा मुकम्मल हो गया है, इसके आगे आप जा भी नहीं सकते। ग्रॉस प्रॉफिट आपका वो होता है कि आपने जो सामान ख़रीदा था उसको बेचने के बाद आपके पास कितना पैसा बचा है, लेकिन ये आपका ग्रॉस प्रॉफिट होता है, नेट प्रॉफिट नहीं होता, क्योंकि ग्रॉस प्रॉफिट में आपके बकिया खर्चे भी शामिल होते हैं जो आपको निकालने होते हैं, जैसे कि आपके वेयर हाउस का खर्चा, अगर आप किसी वेयर हाउस में अपने से ऑपरेट कर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी का बिल होता है, ट्रांस और आपके मशीनरी चार्जेस वगैरह, फ्यूल, एक्स, ऐसे जो एक्स वाई जेड जितने भी आपके बिजनेस के खर्चे होते हैं ना, वो आपके ग्रॉस प्रॉफिट से निकलते हैं, जो कि आपके एक्सपेंसेस कहलाते हैं, और फिर उससे निकलता है नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट वो प्रॉफिट होता है जो आपके बिजनेस से आपको जनरेट हुआ होता है। अब आप उसका कुछ भी करें, आप उससे बिज़नेस का कोई ताल्लुक ही नहीं, क्योंकि बिज़नेस अपनी जगह पे बिल्कुल सही सेटल है, हमने सारे पैसे बिज़नेस के निकाल लिए हैं। अब आपके वो पर्सनल पैसे हैं, अब आप उसके साथ जो भी करें।
तो ग्रॉस प्रॉफिट हमारा कंप्लीट हो गया है, ग्रॉस प्रॉफिट निकल गया, यानी कि हमारा ट्रेडिंग अकाउंट बन गया है। तो इन्होंने हमारे को सिर्फ यही बोला था कि ट्रेडिंग अकाउंट बनाकर दिखाएं, तो वो हमने 31 December का इनको कंप्लीट करके दे दिया है। ये आपका सवाल था, ये हमारा ग्रॉस प्रॉफिट, इसका आगे का स्ट्रक्चर बना हुआ है लेकिन ये अभी यूज़ नहीं होगा, वो बाकी सवालों में यूज़ होगा। तो होपफुली आपको क्वेश्चन बिल्कुल समझ आ गया होगा। 51,371 ये आंसर बिल्कुल कंफर्म है, मैं बिल्कुल कंफर्म करके इसमें आंसर डालता हूँ। अगर ये आप बुक के पीछे I guess ये वाला सॉल्यूशन हुआ हुआ भी होगा, क्योंकि ये सीरीज़ का नहीं है तो इसका आंसर गिवन होगा, आप कंपेयर कर सकते हैं। तो मिलते हैं अब इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में 9.2 में, वो भी इसी के टाइप का क्वेश्चन है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट कर दें ताकि जब कोई भी वीडियो है उसका notification आपको आ जाए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।